सर्दियों का मौसम है और अच्छा अच्छा खाने की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है सर्दियों में, ख़ास तौर से हरी सब्ज़ी हो गया, मूंगफली हो गया, गुड़ हो गया, कितना स्वाद होता है इन सब्जियों में। तो आज हम mungfali ki sabji बना रहे हैं। जी हाँ, ये इतनी ज़्यादा प्रोटीन होता है इसमें, इतना ज़्यादा आयरन, जिंक, फाइबर से भरपूर होती है ये मूंगफली। तो आज हम सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक बाउल में बेसन लिया है और बेसन में मैंने यहाँ पे नमक, मिर्ची पाउडर, हल्दी और थोड़ा सा तेल डालकर इसको मिक्स किया है और चाट मसाला भी डाला है। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। इसके हम यहाँ पे मूंगफली ऐड कर देंगे। अगर आपका जो ये स्लरी बनी है ये थोड़े इस तरीके से पतली बन गई है तो डोंट वरी, आप इसमें थोड़ा सा और बेसन ऐड कर कर इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। एक बार आप इस सब्ज़ी को इस तरीके से बना के देखिए, आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगी, आपके बच्चे भी बहुत अच्छे से इस सब्ज़ी को खाएंगे। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई गर्म होने के लिए तेल में रखी है। इस तरीके से हम कढ़ाई में मूंगफली को इस तरीके से चम्मच की हेल्प से इसमें डालेंगे। आप डायरेक्ट सारा एक साथ बैटर ना डालें, फिर वो अच्छे से बनेगी नहीं मूंगफली इस तरीके से। और ये आप फ्लेम तेज़ रखें ताकि जो मूंगफली है वो अच्छे से अंदर से पक जाए। इस तरीके से पकने के बाद हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। आज हम लोहे की कढ़ाई में ही हमने मूंगफली फ्राई करी है और लोहे की कढ़ाई में ही हम सब्ज़ी बनाएंगे। मूंगफली में बहुत आयरन है और लोहे की कढ़ाई के भी बेनिफिट्स आपको पता है। लोहे की कढ़ाई में सब्ज़ी बनाकर खाने का स्वाद और बहुत बेनिफिट है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल लिया है सरसों का, फिर उसमें ज़ीरा डालकर प्याज को भून लिया अच्छे से, उसमें थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया। आप चाहे तो क्रश करके भी डाल सकते हैं। फिर यहाँ पे मैंने एक टमाटर को पीस कर डाला है, एक ही टमाटर लिया है। थोड़ा सा पानी डालकर इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। फिर यहाँ पे हम बेसिक मसाले डालेंगे। इन मसालों को डालने पर ध्यान रखें, आपने पकौड़े बनाते वक्त भी मसाला यूज़ किया था तो अपने अकॉर्डिंग ही मसाले को डालें। यहाँ पे मैंने हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और नमक डाला है। इसको अच्छे से मिक्स होने के बाद एक मिनट पकने के बाद अब हम जो हमने मूंगफली फ्राई करके रखी थी बेसन में, इस तरीके से हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
मिक्स करते रहें। मिक्स करने के बाद थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड करेंगे। अगर आप चाहें ड्राई इसको पसंद, आपको ड्राई पसंद है तो आप ऐसा ड्राई ड्राई सभी खा सकते हैं, किसी स्नैक के तौर पे भी आप सर्व कर सकते हैं। बट यहाँ पे हम सब्जी की रोटी के साथ खाएंगे, ये वाली सब्जी बना रहे हैं तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। Don't worry, ये पानी सोख जाएगा बाद में because इसमें बेसन है। और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको कवर करके छः से सात मिनट मीडियम फ्लेम पे पकने के लिए रख देंगे। सिर्फ छः से सात मिनट में आपको ये पक जाए सब्ज़ी, आपको पता चल जाएगा। इसकी अच्छी सी खुशबू भी आने लग जाएगी। और गैस को बंद कर देंगे हम। हरा धनिया चॉप करके डालेंगे और इसको गर्मा गर्म सब्ज़ी को सर्व करेंगे। जब भी आप ये सब्ज़ी सर्व करें, इसको गर्म सर्व करें और सर्दियों में गर्म सब्ज़ी और ताज़ी और अच्छी अच्छी सब्ज़ी खाने की बहुत वैरायटी मिल जाती है। प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर कर दीजिए। Thanks for watching, subscribe कर दीजिए प्लीज़।